Hello students, welcome to our channel, this is Pulkit Sharma. Last lecture में हमने विमीय समीकरणों के उपयोग के बारे में डिस्कशन किया था और उसके तीन उपयोग हमने डिस्कस किए थे। उसमें हमने देखा था कि सूत्र की स्थापना कैसे करते हैं, जांच करना, सूत्र को स्थापित करना, ये अलग अलग तीनों हमने डिस्कस किए थे। उसमें आपको मैंने एक न्यूमेरिकल करने को दिया था, शायद उसमें हमें g की वैल्यू जो गिवन थी वो थी गिवन हमें 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, ये गिवन थी, और हमें n2 का वैल्यू फाइंड करना था। तो हमें n2 का जो वैल्यू फाइंड करना था तो हम क्या लिखेंगे, n1 m1 upon m2 की पावर a। तो अगर मैं लिखना चाहूँ, इसको सीधा लिखना चाहूँ तो हम क्या लिखेंगे, जो n1 की वैल्यू कितनी गिवन थी 9.8 m1 upon m2, तो 1 मीटर अपॉन 1 किलोमीटर, ठीक है, की पावर a। और उसकी बात दूसरी बात क्या करेंगे, दूसरी बात करेंगे हम 1 सेकेंड अपॉन 1 मिनट, इस टाइप सा, क्योंकि हमें मास की बात करनी ही नहीं। तो गुरुत्वीय त्वरण की बात करेंगे, जो त्वरण का मात्रक होता है वेग बराबर में दूरी बटा समय, मतलब L1 t -2। तो यहाँ पे a की जगह क्या आ जाएगा, 1 आ जाएगा, और t की जगह क्या आ जाएगा, -2 आ जाएगा, t की जगह क्या आ जाएगा, -2। इसके बाद आपको क्या करना है, सॉल्व करना है, इसको किस 1000 मीटर में चेंज करना है और इसको किस में चेंज करना है, 60 सेकंड में चेंज करना है। क्लियर बात। तो ये आपका एक न्यूमेरिकल, छोटा सा न्यूमेरिकल था जो आप करके देखेंगे और आपको मैंने ये बता दिया। उसके बाद तो कैलकुलेशन करनी है, ये 1 है और ये t -2 है। क्लियर बात, m1 L1 t -2, हाँ ये होता है ना जो होता है देखना, ठीक है। अब हो गया ये वाला हमारा न्यूमेरिकल। आज का जो हमारा टॉपिक है वो टॉपिक है हमारा त्रुटियां, जिसको हम बोलते हैं एरर। तो हम क्या होती हैं त्रुटियां, हम बचपन से त्रुटियां करते आ रहे हैं, तो क्या है त्रुटियां, क्या है गलतियां, त्रुटियां इसको बोलते हैं एरर, ठीक है जी। एरर क्या होती है, एरर की किस कारण हमें एरर पढ़ना पड़ रहा है, क्या रीजन से एरर पढ़ रहे हैं? उसका रीजन ये है कि हम किसी भी चीज को मापते या तोलते हैं, हम पूछते हैं कि कितना काम है, कितनी चीज है, तो हम क्या बोलते हैं, कितना माप लिया, कितना काम कर लिया। तो हम किसी भी चीज को मापते हैं, किसी भी भौतिक राशि को हम क्या करते हैं, मापते या तोलते हैं। तो हम मापते हैं तो हम मापते हैं कितना मापा, कितना तोला, तो वो क्या है, त्रुटियों की श्रेणी में कैसे आ सकती है। तो हम बोलते हैं कि अगर हमने बोला कि भाई तू यहां से चल और जयपुर तक का सफर तय करके आ, तो वो बोलेगा कि सर हाँ मैंने जयपुर तक का सफर तय किया, 460 किलोमीटर का सफर था।
ठीक है। अब वो बोलेगा कि दूसरा जाएगा, वो कहेगा सर नहीं 460 नहीं था, 462 था, 462 किलोमीटर था। तीसरा जाएगा, वो कहेगा नहीं 462.12 किलोमीटर था। चौथा जाएगा, वो बोलेगा 462.19 कुछ समथिंग समथिंग। तो हमने क्या बोला कि जितनी बार हमने फाइंड करा, पहली बार हमने देखा कि जयपुर तक से हम सफर कितना था 460, उसके बाद हमने घर का डिस्टेंस देखा 462 आया, उसके बाद दूसरे देखा तो 462.12 आया और 462.19 आया। तो हमने क्या किया, जितनी ज्यादा हमने कैलकुलेशन करी त्रुटियों की वैल्यू क्या होगी हमें पता लगने लगी कि हमारी त्रुटियां कहां पर हैं, मतलब हम त्रुटियों को कम करते गए। तो आप ध्यान रखना, त्रुटियों को कम करने के लिए, त्रुटियों को कम करने के लिए हम क्या करते हैं, उनको बारी बारी हम क्या करते हैं, मापते हैं। तो किसी भी चीज को मापना मतलब हम बोल सकते हैं त्रुटियां क्या होती हैं, जो हमारा वास्तविक मान होता है, वास्तविक मान या इसको बोलेंगे सही मान माइनस मापित मान क्या कहलाता है, त्रुटि कहलाता है। क्लियर बात, क्या कहलाता है, त्रुटि कहलाता है। तो त्रुटि क्या होता है, हमने जो मापित मान का मतलब क्या हो गया, हमने जो चीजें मापी हैं, मतलब हमने क्या किया है, ट्रू वैल्यू मतलब जो उसका वास्तविक मान है और माइनस मेजर्ड वैल्यू जो हमने मेजर करी है। तो आपको मैंने बताया कि त्रुटियों में क्या बोला गया कि किसी भी चीज को मापते हैं। अब ये ध्यान रखना, मापना तोलना जब भी करते हैं तो हम त्रुटि लाते ही लाते हैं। जैसे हम बोलते हैं कि हम प्रैक्टिकल लैब में जाते हैं, हमारी जो फिजिक्स की लैब होती है, तो हम क्या करते हैं कि अलग अलग टाइप से हम क्या लेते हैं, पाठ्यांक लेते हैं। कोई भी एक्सपेरिमेंट लेते हैं उसमें अलग अलग पाठ्यांक क्या लेते हैं, एग्जामिनर क्या बोलता है, 3 पाठ्यांक निकाल के दिखाइए। तो हम क्या करते हैं, उसका अलग अलग पाठ्यांक लेते हैं, 4 भी निकालते हैं, 5 भी निकालते हैं, फिर एवरेज करते हैं उसका, औसत निकालते हैं, परम त्रुटि कितनी है वो हम आगे पढ़ेंगे। पर तो हम क्या करते हैं, उनका क्या निकालते हैं, मान निकालते हैं। हमें पता लग जाता है कि इसमें हमने इतनी त्रुटि की है। हाँ ये जरूर है, त्रुटि जरूर होती है। अब त्रुटियों के भी प्रकार हैं, त्रुटियां किस किस प्रकार से हो सकती हैं। जैसे मैंने बोला कि मैं यहाँ पर खड़ा हूं, आपका दोस्त यहाँ खड़ा है, मैं यहाँ खड़ा हूं, आपका दोस्त यहाँ खड़ा है। तो मैंने क्या बोला कि आपके दोस्त ने बोला यार ये 54 है और मैंने यहाँ से देखा तो यहाँ 55 दिख रहा है, या 54.5 दिख रहा है, 54.3 दिख रहा है। तो उसने क्या किया, 0.3 की त्रुटि कर दी।
तो मतलब ये त्रुटि क्या हुई, हमारी तरफ से त्रुटि हुई। अगर मैं एक्सपेरिमेंट कर रहा हूं और एक्सपेरिमेंट में मैंने क्या किया, जो हम मान लो कोई भी एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं उस एक्सपेरिमेंट को मैंने सही नहीं करा, या मेरे पास जो इंस्ट्रूमेंट है, मान लो किसी भी हम जॉकी का यूज कर रहे हैं, किसी भी यूज कर रहे हैं, तो हमने सही नहीं करा, तो हम क्या बोलेंगे कि जब आने वाली जो त्रुटि होगी वो हमारे कारण होगी। तो अलग अलग टाइप से त्रुटियां होती हैं। अगर हम बोल दिया जाए कि अगर कोई यंत्र को यूज कर रहे हैं उस यंत्र में ही त्रुटि हो, तो आप क्या बोलोगे, हाँ यंत्र में त्रुटि है। समझ आ गई। अगर हम बोलेंगे कि मान लो कि अगर किसी एक्सपेरिमेंट पर ताप दाब का प्रभाव पड़ता है, तो आप बोलोगे कि अगर ताप दोपहर में ज्यादा है तो हमारा प्रॉब्लम आएगी, मतलब हमारे में त्रुटि आएगी जो हम लिख रहे हैं, और अगर शाम को करेंगे तो मौसम ठंडा है तो त्रुटि नहीं आएगी। उसके बाद हम क्या बोल सकते हैं, अगर हम जिसमें तार लगी हुई है, मान लो कोई इंस्ट्रूमेंट है जो हम एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं बिजली से और हमने तार लगाई हुई है, तार गर्म होगी तो वो क्या हो जाएगा, उष्मा के कारण त्रुटि आ जाएगी। तो त्रुटियों के प्रकार बहुत सारे होते हैं। पहले आपको मैं दो प्रकार की बताऊंगा, तीसरी त्रुटि सेम होती है पर फिर भी नाम तो लिखवाऊंगा। तो हम स्टार्ट करते हैं त्रुटियों की। क्लियर है? इरेज कर रहा हूं इसको। हमने तीन प्रकार की त्रुटियां देखी हैं। फर्स्ट त्रुटि है क्रमबद्ध त्रुटि, ठीक है। अगली है यादृच्छिक त्रुटि, और इसको बोलते हैं स्थूल त्रुटि। क्लियर बात? अच्छा, अब ये जो त्रुटि है, इस त्रुटि के क्या है, अब देखो पहले हो गया व्यक्तिगत त्रुटि, दूसरी क्या होगी यांत्रिक त्रुटि, पूर्णस्थता त्रुटि, बाह्य त्रुटि और नियत त्रुटि। ठीक है, ये मैंने आपको की 2 2 4 और 1 5, तो 5 हमने क्या बताई, और भी होगी याद आएगी तो लिखवाऊंगा इसमें। ठीक है, तो 5 हमने क्या बताई, क्रमबद्ध त्रुटि जो लगातार होती रहती है, त्रुटियां जो इंसान से कर सकते हैं, यांत्रिक त्रुटि हो सकती है, पूर्णता त्रुटि हो सकती है, बाह्य त्रुटि हो सकती है और नियत त्रुटि हो सकती है। तो हमने आपको क्या बताया कि इसमें क्या होगी, व्यक्तिगत त्रुटि का मतलब क्या हुआ, व्यक्तिगत त्रुटि का मतलब हुआ कि हमारे द्वारा किसी भी व्यक्ति के द्वारा व्यक्ति के द्वारा होने वाली त्रुटि, ठीक है। इसको हम जनरल में पढ़ेंगे, उसके बाद हम इसको थोड़ा सा एक्सप्लेन करेंगे। उसके बाद यांत्रिक त्रुटि क्या होती है? यंत्र के द्वारा, मतलब यंत्रों में, ऐसे लिख सकते हैं। मतलब यांत्रिक त्रुटि का मतलब क्या होगा, किसी यंत्र में जिस हम एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं उस एक्सपेरिमेंट में अगर कुछ प्रॉब्लम है, वो एक्सपेरिमेंटल जो इंस्ट्रूमेंट्स हैं वो सही नहीं है जिस पे हम प्रैक्टिकल कर रहे हैं, मान लो उसका जो जिस पे हम एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं उसकी तार टेढ़ी है, कुछ तार में प्रॉब्लम है, तो वो क्या होगा, यांत्रिक त्रुटि में आ जाएगा। पूर्ण स्तर त्रुटि क्या होता है कि हम ये बोल सकते हैं कि ऊष्मा का मापन के कारण, विकिरण के कारण जो त्रुटियां आती हैं वो पूर्ण स्तर त्रुटि के अंदर आती है। बाह्य त्रुटि के बारे में आपको मैंने बताया है, ताप दाब के कारण जो त्रुटि आती है वो बाह्य त्रुटि के अंदर आती है। और नियत त्रुटि का मतलब ये होता है कि हम बार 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 एक ही रीडिंग तो उसकी पुनरावर्ती करते हैं, तो उसके कारण जो रीडिंग आती है वो क्या होती है, नियत त्रुटि होती है। क्लियर बात? एक बार छोटी छोटी लैंग्वेज में आराम से प्यार से आपको वापस समझाता हूँ। इसको लिखेंगे ताप दाब के कारण। ये मैं ऐसे सिंपल बता रहा हूँ क्योंकि छोटे छोटे पॉइंट आपको याद रहने चाहिए, बाकी तो आप जो थ्योरी है वो आप बुक से पढ़ लोगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। ऊष्मा के मापन के या ऊष्मा के कारण या किसी विकिरण के कारण, उष्मा बहुत है, बस बहुत है, ठीक है। बार बार पुनरावर्ती, ठीक है, बार बार पुनरावर्ती। अब हमने क्या बोला कि त्रुटियां क्या होती हैं? त्रुटियां वो होती हैं जिसमें हम कोई भी चीज को हम मेजरमेंट करते हैं, किसी भी चीज को मापते हैं, तो हम क्या करते हैं, उसमें कुछ ना कुछ त्रुटि निकलती है, कुछ ना कुछ क्या होती है, त्रुटि निकलती है। अब त्रुटियों के हमने प्रकार पढ़े, इसको बोलेंगे क्रमबद्ध त्रुटि, यादृच्छिक त्रुटि और स्थूल त्रुटियां। यादृच्छिक त्रुटियां क्या होती हैं, जैसे हम बोल देते हैं कि किसी भी टाइप से हम यंत्र में या किसी भी टाइप से हम किसी वैल्यू, जैसे मान लो कि हमने कोई मापित मान लिया, हमने मापित मान लिया A1, A2, A3, A4, direct कहाँ तक, AN तक लिया, ठीक है। ये क्या हो गया, इसका मापित मान हो गया। अब इस मापित मान को अगर हमने त्रुटियों को निकालना है तो हम क्या करेंगे, इसके माध्य मान निकाल लेंगे, मतलब मीन वैल्यू निकाल लेंगे, A1 plus A2 plus A3 dash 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 कहाँ तक, कहाँ तक, AN तक निकाल लेंगे। और इसका जो n भाग होगा ये इसका क्या आ जाएगा, इसका माध्य मान आ जाएगा। मतलब हम क्या बोल सकते हैं, हम ये बोल सकते हैं किसी भी त्रुटि को बारी बारी हम अगर मेजर करते हैं वो यादृच्छिक त्रुटि के अंदर आ सकती है। या ऐसे बोल सकते हैं उस चीज को बारी बारी मेजर करते हैं तो त्रुटियों की जो वैल्यू है उसको हम क्या कर सकते हैं, कम कर सकते हैं। ये क्या आ जाएगा, इसका माध्य मान आ जाएगा, जो इसके अंदर इसकी आ जाएगी यादृच्छिक त्रुटि के अंदर आ जाएंगी। आपको तो सिर्फ और सिर्फ ये याद रखना है कि जो आपका मेन है वो क्या है, क्रमबद्ध त्रुटि है। जो आपको मेन पूछा जाता है वो क्या है, क्रमबद्ध त्रुटि है, व्यक्तिगत त्रुटि, यांत्रिक त्रुटि, पूर्णस्तर त्रुटि, बाह्य त्रुटि और नियत त्रुटि। क्लियर बात, क्लियर बात। उतारना चाहोगे एक बार जल्दी उतार लो, स्क्रीनशॉट लेना, स्क्रीनशॉट ले लो। क्लियर बात, उतारो जी, उतार लिया। एक बार वापस रिपीट कर देते हैं, वापस बोल देते हैं। त्रुटियां क्या होती हैं? वास्तविक मान माइनस मापित मान, सही मान माइनस मापित मान, एक ही बात है। क्रमबद्ध त्रुटि क्या होती है? व्यक्तिगत त्रुटि, यांत्रिक त्रुटि, पूर्णस्तर त्रुटि, बाह्य त्रुटि और नियत त्रुटि। क्लियर बात। उसके बाद हम बात करेंगे यादृच्छिक त्रुटि क्या होती है। यादृच्छिक त्रुटि में होता है कि जो अवसरीय त्रुटि होती है, इंसान के द्वारा व्यक्तिगत त्रुटि होती है, हम उसको बारी बारी मापित करेंगे तो त्रुटियों का जो मान करेंगे उसको क्या कहेंगे, उसका माध्य मान। जो हम किसकी बात करेंगे, यादृच्छिक त्रुटि के अंदर बात करेंगे। स्थूल त्रुटियां वही त्रुटियां होती हैं जैसे व्यक्तिगत, अवसरी या यांत्रिक या बाह्य कारणों के कारण जो त्रुटियां होती हैं उसको हम क्या कहते हैं, स्थूल त्रुटियां कहते हैं। मेन जो टॉपिक है हमारे दो टॉपिक है, क्रमबद्ध त्रुटि और यादृच्छिक त्रुटि, और सबसे ज्यादा मेन जो है वो है क्रमबद्ध त्रुटि। इसके बाद जो मेन टॉपिक आएगा, अभी जो टॉपिक आएगा उस पर न्यूमेरिकल बनते हैं जो हम आपको करवाने वाले हैं। मतलब हम बोल सकते हैं त्रुटियों के प्रकार या त्रुटियों की कुछ भी बोल सकते हैं, हम बोलेंगे त्रुटियों के प्रकार हैं तो चलेगा उसमें, ठीक है। इरेज करना चाहूंगा, इसको इरेज करना चाहूंगा। हाँ जी, स्टार्ट करते हैं जी। पहला है परम त्रुटि, ठीक है। दूसरा है माध्य परम त्रुटि, दूसरा क्या है, माध्य परम त्रुटि। तीसरा क्या है, अपेक्षित त्रुटि, तीसरा क्या है, अपेक्षित त्रुटि। चौथा क्या है, प्रतिशत त्रुटि। एक एक करके इसको पढ़ेंगे हम, वो क्या क्या होते हैं। सर्वप्रथम पढ़ेंगे हम क्या होता है, परम त्रुटि क्या होता है। परम त्रुटि, परम त्रुटि का मतलब ये होगा कि त्रुटियों का बारी बारी हम क्या करेंगे, बारी बारी हम क्या करेंगे, मेजरमेंट करेंगे। मेजरमेंट का मतलब क्या होगा, जैसे हमने बोला कि अगर हम बात करेंगे, अगर हम बात कर लेंगे, अगर माना जाए या मापित मान A1 A2 A3 A dash है जी ना, A3 A4 dash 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 कहाँ तक हो, AN। तो उसके लिए अगर हम परम त्रुटि निकालेंगे, उसके लिए हम अगर परम त्रुटि निकालेंगे तो A क्या आ जाएगा, A1 plus A2 plus A3 plus A4 dash dash dash, और ये क्या आएगा, उसका माध्य मान के लिए हम क्या बोलेंगे n तक, ये क्या आ जाएगा n। तो ये क्या हो जाएगा, उसकी परम त्रुटि की बात करेगा। क्लियर बात, क्लियर बात। अच्छा, हम अगर इसके बीच में अगर एक बात करें, वो क्या बात है हमारी, माध्य परम त्रुटि की बात करेंगे। अगर माध्य परम त्रुटि की बात करेंगे तो माध्य परम त्रुटि क्या होगा, जो हमारा मध्य मान आया है, मतलब हमारा जो माध्य मान आया है उसके लिए क्या बोलेंगे, माध्य परम त्रुटि के लिए अगर A1 के लिए निकालनी है तो माध्य मान माइनस A1। Clear बात, मतलब जो हमारा मापित मान है, माध्य मान माइनस मापित मान। A2 की बात करेंगे तो क्या आएगा, AM minus A2। अगर A3 की बात करेंगे तो क्या आएगा, AM minus A3। अब डैश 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 कहाँ तक की बात करनी है, डेल्टा AN की बात करनी है तो क्या आएगा, AN minus AN, वो भी कौन सा, sorry AM minus AN। Clear बात, ठीक है। ये हम वापस बोलेंगे, इसको क्या लिख सकते हैं, सॉरी इसमें लिखेंगे आपेक्षिक परम त्रुटि पहले के लिए क्या लिखेंगे, माध्य मान माइनस A1, मतलब मापित मान किसके लिए, प्रथम के लिए, ठीक है, प्रथम के लिए। क्लियर बात, वो हमने प्रथम के लिए लिख दिया, ठीक है, पहले के लिए। तो अगर इसको आपको समझना चाहोगे तो अगर मैं ऐसे लिखना चाहूंगा तो अगर इसको ऐसे भी लिख सकता हूँ, AM जो होगा वो क्या होगा, माध्य मान होगा, AM क्या होगा, माध्य मान होगा, और A1 क्या होगा, पहले मापित या पहला मापित मान, इसको लिखेंगे पहला मापित मान। जो पहला हमने रीडिंग ली है उसके लिए जो वैल्यू है वो क्या है, A1 है। AM क्या है, माध्य मान है। A2 क्या है, सेकंड माध्य मान है। A3 क्या है, थर्ड माध्य मान है, तो सॉरी थर्ड मापित मान है। तो इस AM क्या है, माध्य मान है। और हम परम त्रुटि की बात करें तो AM बराबर में क्या आएगा, अलग अलग हम क्या करेंगे, इसकी रीडिंग लेंगे और n से डिवाइड कर देंगे, ये इसका क्या आ जाएगा, ये इसका क्या आ जाएगा, माध्य मान आ जाएगा। क्लियर बात, वापस बोल रहा हूँ, त्रुटियां जो होती हैं, अच्छा एक चीज और, हाँ, अगर त्रुटियों की बात करेंगे तो हम ये लिखेंगे परम त्रुटि, इसमें यहां लिख रहा हूं मैं, परम त्रुटि, परम त्रुटि का परिमाण हमेशा धनात्मक होता है। स्टार डाल देना जी, इसको डिब्बे में बंद कर देता हूं जी। अब देखो जी, ये बात जो मैंने कही है, ये बात मैंने कैसे कह दी। अब एक बात बताओ जी मेरे को कि अगर त्रुटि की बात कर रहे हैं, अगर त्रुटि की बात कर रहे हैं, किसी यंत्र में त्रुटि आ गई तो यंत्र में अगर मैं 1 किलो चावल तोलूंगा और वो यंत्र चावल तोलता है 1 किलो 200 ग्राम, मतलब मैं बोल रहा हूं कि उसमें हम 1 किलो तोलना चाह रहे हैं पर 1 किलो 200 ग्राम होने के बाद वो किलो शो करता है, तो हमें घाटा कितने ग्राम का हो रहा है, 200 ग्राम का। अगर मैं 2 किलो करूंगा तो कितना घाटा होगा, 400 ग्राम का। तो ऐसे क्या हो रहा है, त्रुटियां क्या हो रही हैं, बढ़ती जाती हैं। तो ऐसा नहीं बोल सकते कि एरर एक दूसरे को काटती है, हमेशा त्रुटि हमेशा एक दूसरे को क्या करती है, बढ़ाती है। मतलब ऐसा नहीं बोला जाएगा त्रुटि एक दूसरे को कम करेगी, त्रुटि हमेशा क्या करेगी, बढ़ाएगी। तो पहले कितनी थी 200 ग्राम, फिर कितनी थी 400 ग्राम, तो त्रुटि क्या है, बढ़ती जा रही है। तो कहने का मतलब क्या है, त्रुटियां एक दूसरे को क्या करती हैं, हमेशा बढ़ाती हैं, ना कि कम करती हैं। हाँ, आपने एक लाइन जरूर पढ़नी पड़ी होगी, परम त्रुटि का मान धनात्मक या ऋणात्मक हो सकता है, पर आप परिमाण की जब बात करोगे तो वो क्या आएगा, हमेशा धनात्मक ही होता है। अपेक्षित परम त्रुटि शायद आपकी किताब में नहीं होगी, पर मैंने आपको अपेक्षित परम त्रुटि, वो सॉरी मध्यम परम त्रुटि आपकी किताब में नहीं होगी, पर मैंने आपको अलग से मध्यम परम त्रुटि करवा दिया। उतारिए जी, 1 मिनट का समय है जी, उतारो, ठीक है। वापिस बात करेंगे, एक बार आप उतार लो फिर हम वापस बात करते हैं, ठीक है। उतार लिया, अच्छा जी, अब इसको इरेज कर दें। अच्छा, अगर इसका हमने माध्य परम त्रुटि की वैल्यू लिखनी है, जैसे मान लो अगर आपने टोटल वैल्यू लिखनी है तो आप क्या लिखोगे, डेल्टा ए बार पूरे की वैल्यू रखनी है तो क्या लिखोगे, A1 plus A2 plus A3 plus direct कहाँ तक, AN तक, अपॉन में n। तो ये क्या हो जाएगा आपका माध्य परम त्रुटि का मान आ जाएगा, मतलब n तक। ये क्या आ जाएगा आपका माध्य परम त्रुटि। क्लियर। तो आप माध्य परम त्रुटि क्या लिखोगे, A1 A2 A3 A dash dash कहाँ तक, AN तक। क्लियर बात। अच्छा जी, अपॉन n, ये बात आपने पहले भी कर ली। इसके बाद का हमारा जो पॉइंट है वो पॉइंट क्या है, वो पॉइंट है हमारा अपेक्षित त्रुटि। वो क्या है, अपेक्षित त्रुटि। तो अपेक्षित त्रुटि क्या होती है, अपेक्षित त्रुटि वो होती है, हम बोल सकते हैं अपेक्षित त्रुटि, अपेक्षित त्रुटि होती है, इसको बोलेंगे माध्य परम त्रुटि अपॉन माध्य मान। तो क्या बोलेंगे, डेल्टा ए अपॉन में क्या आएगा, AM। तो ये किसके आ जाएगी, ये क्या आ जाएगी, अपेक्षित त्रुटि। अच्छा, इसके दो तीन नाम और हैं, इसको बोलते हैं भिन्नात्मक त्रुटि, ठीक है, अपेक्षित त्रुटि या भिन्नात्मक त्रुटि, ठीक है जी। अपेक्षित त्रुटि का मान क्या होता है, माध्य परम त्रुटि, जिसको हम ये लिख सकते हैं। इसको अगर आप ऐसे लिखना चाह रहे हो तो ऐसे भी चलेगा ये, तो ये ऐसे लिखेंगे, ये लो इसका माध्य लगा दिया, ये ऐसे ही चलेगा। तो क्या होगा, माध्य परम त्रुटि अपॉन AM, मतलब हमारा जो होगा AM मतलब हमारी माध्य मान की त्रुटि। तो ये क्या होगी, माध्य परम त्रुटि अपॉन माध्य मान, ठीक है जी। माध्य माध्य याद रखना तो परम त्रुटि को अपने आप याद रहेगा। तो बीच में यहाँ क्या लगाना है, परम। सबसे मेन जो फंडा है, जो आपको याद करने वाली चीज़ है, वो ये चीज़ है A1 A2। और A1 की वैल्यू हमने कैसे निकाली है, वो A1 की वैल्यू, डेल्टा A1 की वैल्यू हमने कैसे निकाली है, इसको डेल्टा लिखो जी, डेल्टा A लिखो, इसको डेल्टा लिखो, इसको भी डेल्टा लिखो और इसको भी डेल्टा लिखो। हमने कैसे निकाली है, आपने चेक करा है उसको कैसे निकाली है, AM minus A1 निकाली है। तो आप इसको delta A1 plus delta A2 plus delta A3 dash dash delta AN तक निकालना है। ये आपका क्या आएगा, मध्य परम त्रुटि आएगा। और आपको अगर प्रतिशत त्रुटि निकालनी है, इसमें बता देता हूँ मैं आपको, प्रतिशत त्रुटि का मतलब क्या होता है। अगर बोलना चाह रहे हो अपेक्षित त्रुटि इंटू 100, तो क्या होगा, वो उसमें आ जाएगा, प्रतिशत त्रुटि में आ जाएगा। इसको हम ऐसे लिखेंगे इंटू 100, this is क्या आएगा, ये क्या आ जाएगा आपकी प्रतिशत त्रुटि आ जाएगी। थोड़ा प्रतिशत त्रुटि इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें न्यूमेरिकल बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं, इसमें न्यूमेरिकल बहुत आते हैं। तो आपको एक बार फिर रिपीट करवाऊंगा क्योंकि थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है, है ना, तो आपको मैं रिपीट करवा देता हूँ, एक बार उतार लीजिए ना, फिर हम रिपीट करवा देते हैं इसको। अच्छा जी, अब स्टार्ट करते हैं वापस से, जो हमारा पार्ट है जो हमने पढ़ा है उसको हम देखते हैं। इरेज नहीं करेंगे इसको, ऐसे बताएंगे आपको, फिर आपको स्टार्ट से बता देंगे, ठीक है। परम त्रुटि क्या होती है, बारी बारी जो मान करना है, हमने माध्य मान लिया था, माध्य मान हमने क्या निकाला था, AM बराबर में A1 plus A2 plus A3 plus A3 A4 dash dash AN upon N तक। और A1 A2 A3 क्या है, हमारे मापित मान है। वापस बता रहे हैं, समझ लीजिए, AM क्या है, मापित मान है, ये परम त्रुटि के अंदर आता है। उसके बाद हमने निकाला माध्य परम त्रुटि। माध्य परम त्रुटि की बात करी थी, तो माध्य परम त्रुटि में हमने क्या किया, माध्य परम त्रुटि में हमने ये किया, जो डेल्टा A1 की वैल्यू आई थी वो क्या आई थी, माध्य मान माइनस पहले का मापित मान। जो ये क्या आई थी, ये क्या आई थी, माध्य परम त्रुटि, ये क्या आई थी, माध्य परम त्रुटि। क्लियर बात। तो हमने AM क्या माना है, इसमें माध्य मान माना है, माध्य मान माइनस A1 क्या है, मापित मान। क्लियर बात। अच्छा, ये हमने इससे हमने क्या निकाला, n तक निकाल लिया, तो ये क्या आ जाएगा, माध्य परम त्रुटि आ जाएगी। उसके बाद हमने क्या किया, इसका सभी का ये तो हमने एक एक करके निकाल दिया, फिर हमने n तक निकालना है, तो n तक हमने डेल्टा ए बार क्या है, माध्य की बात करेंगे तो डेल्टा A1 A2 A3 का कहाँ तक, n तक, और अपॉन में n आ जाएगा। ये क्या आ जाएगा, माध्य परम त्रुटि की बात करेगा, माध्य परम त्रुटि की बात करेगा। ठीक है, उसके बाद हमने क्या पढ़ा, अपेक्षित त्रुटि पढ़ा या भिन्नात्मक त्रुटि पढ़ा। भिन्नात्मक त्रुटि का मतलब क्या होता है कि माध्य परम त्रुटि अपॉन माध्य मान। माध्य मान निकालना आपको बताया था, ये क्या है हमारा माध्य मान है, और माध्य परम त्रुटि क्या था, ये था। इसका पूरा मैंने एक पार्ट लिख दिया, इसका ये वाला जो पार्ट था वो मैंने यहाँ लिख दिया। क्लियर बात। उसके बाद हमने क्या है, प्रतिशत में क्या था, अपेक्षित त्रुटि 100 बोल सकते हो या delta A upon AM into 100 बोल सकते हो। क्लियर बात, क्लियर बात। इरेज कर दे, इरेज कर दे, लो जी कर देते। अच्छा, अभी हम आज जो हमने पढ़ा है वो पढ़ा है त्रुटि। त्रुटियां क्या होती हैं, वास्तविक मान माइनस मापित मान होता है, वो त्रुटि के अंदर आता है। कल का जो हमारा टॉपिक है वो हमारा संयोजन, मतलब ऐड करना, माइनस करना, गुणा करना और भाग करना। ये त्रुटियों में इसके कारण मतलब दो अगर हमें त्रुटियां दी हों, A and B, P and Q, X and Y, Z, जो भी दी होंगी, हम उसके बारे में डिस्कशन करेंगे और एक छोटा छोटा न्यूमेरिकल देख लेंगे। क्लियर बात। तो आज के लिए इतना ही। घर पर रहें, सुरक्षित रहें, मम्मी पापा की बात मानें, प्रॉपर घर पे लेक्चर देखें, पढ़ाई करें। जिन बच्चों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें एंड शेयर करें। तो आज के लिए इतना ही। घर पर रहें और पढ़ाई रेगुलर रखें, किसी भी प्रकार की दुविधा ना करें। दीपावली की छुट्टियां हो रही हैं, है अभी तो छुट्टियां कितने टाइम से हैं, अगर फिर भी है तो प्रॉपर तैयारी कीजिए, घर पे सफाई करें आराम से और लेक्चर को प्रॉपर देखें। Thank you very much.